Hello and welcome friends, हमारे एक व्यूअर हैं एजाज अब्दुल्ला, जिन्होंने ये रिक्वेस्ट की है कि आपने एवरेज और सम बताया तो है लेकिन क्लियर नहीं हो रहा है, तो क्या आप एक और वीडियो बना देंगे? तो बिल्कुल बना देंगे। आइए समझते हैं एवरेज और सम Microsoft Access पर। तो ये Microsoft Access का दो हज़ार सात वर्जन मैंने ओपन किया है। दो हज़ार सात इसलिए क्योंकि दो हज़ार सात ही ज्यादातर लोग यूज करते हैं। तो अभी यहां से ब्लैंक database पे आप क्लिक करिएगा तो यहां आपको database तीन सौ चौवन या जो कुछ भी इस तरह से कुछ मिल जाएगा बाय डिफॉल्ट नेम। आप अगर नेम चेंज करना चाहते हैं तो यहां पर खुद से अपना जो भी नाम आप देना चाहते हैं लिख देता हूं और एंटर प्रेस कर देता हूं। तो एक नया सिनेरियो, नया विंडो खुल करके हमारे सामने आएगा। यहां से क्लिक कर दीजिए व्यू पर। अब यहां पर इस database को क्या नाम क्या देना चाहते हैं, तो मैं अपना ही नाम दे देता हूं यहाँ पे, ठीक है। एंटर प्रेस करता हूं तो ये आपको कुछ इस तरह से मिल जाएगा, क्योंकि रिकॉर्ड तो आप डायरेक्टली इसमें एंटर कर नहीं पाएंगे, कैसे एंटर करेंगे, एक्सेल नहीं है ये, ठीक है। तो इसे डिजाइन व्यू पे लेना जरूरी है। तो यहां से जाकर के आप डिजाइन व्यू पे ले लीजिए और यहां पर आएगा रोल नंबर, स्टूडेंट का रोल नंबर। अब यहां पर ऊपर आपको दिखाई पड़ रहा है ये चाबी सा जो दिखाई पड़ रहा है, इसका मतलब ये प्राइमरी की है। और प्राइमरी की का अर्थ ये होता है कि आप कोई भी वैल्यू एक बार दे पाएंगे, ठीक है, उसको रिपीट नहीं कर सकते। तो repetition is not allowed in the field of which contain primary key. तो प्राइमरी की जो लिए हुए है उसमें आप रेपिटेशन नहीं कर सकते। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट कर देता हूं, तो ये कर दिया मैंने नेम ऑफ स्टूडेंट, ठीक है। और यहाँ पर स्टूडेंट का नाम आएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे डेटा टाइप आपको मिल जाते हैं। इसको मैंने देखिए ऑटो नंबर रखा हुआ है, यहाँ पर इतने सारे डेटा टाइप हैं। अभी इसको हम रखेंगे टेक्स्ट सेकंड वाले को, ठीक है। अब यहाँ पर कर लेता हूं इंग्लिश, पहला सब्जेक्ट मान लीजिए इंग्लिश हो जाएगा, और दूसरा सब्जेक्ट जो है यहाँ पे कर देता हूं कंप्यूटर, तो ये कंप्यूटर कर दिया। तीसरा सब्जेक्ट यहाँ पे बायोलॉजी कर देता हूं, बायोलॉजी। चौथा सब्जेक्ट कर देता हूं केमिस्ट्री, तो C H E M E S T R Y chemistry. और पांचवा सब्जेक्ट कर देता हूं फिजिक्स, तो ये कर दिया मैंने फिजिक्स। और छठवां सब्जेक्ट तो है नहीं, पांच ही सब्जेक्ट रखेंगे। इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो डेटा टाइप है इसको आप नंबर जरूर बना लें, क्योंकि कैलकुलेशन आप नंबर से ही कर पाएंगे और कोई डेटा टाइप रखेंगे तो आप कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे। सो ये जरूरी है कि आप इन सबको नंबर जरूर बना लें, ठीक है। तो ये नंबर कर लिया और यहां पर हम करेंगे टोटल, ठीक है। तो ये कर दिया मैंने टोटल मार्क्स, ओके। तो ये टोटल मार्क्स कर देंगे और यहां पर करेंगे एवरेज, ठीक है। तो ये एवरेज भी कर दिया हमने, और एवरेज करने के बाद यहां पर नंबर डेटा टाइप वापस से हमें कर देना है, तो ये नंबर डेटा टाइप कर दिया हमने। और यहां से व्यू पे क्लिक करता हूं और ये यस कर देता हूं मैं, ठीक है। और यहां पर स्टूडेंट का नाम आएगा, ठीक है। और यहां पर आ, सारे मार्क्स आएंगे। तो कोई एक स्टूडेंट का नाम, लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूं राम, आर एम राम, और यहाँ पर आ, कुछ मार्क्स एंटर करते हुए चलते हैं हम, लाइक कुछ इस तरीके से।
तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ मार्क्स हमने एंटर करा दिए। अब मान लीजिए दूसरे स्टूडेंट का नाम है जावेद, तो ये हमने कर दिया और यहाँ पर ये दे दिया, फिर ये दे दिया, फिर यहाँ पे नंबर दे दिया, यहाँ पे नंबर दे दिया और एट लास्ट यहाँ पर भी नंबर दे दिया। तो ये दो स्टूडेंट के मार्क्स एंटर करा लिए। सेव कर लेता हूं इसको। अब चूंकि हमें कैलकुलेट करना है तो कैलकुलेट तो हम यहां से कर नहीं पाएंगे, तो हमें कहां चलना है, क्रिएट पे चलना है, query डिजाइन पे जाना है और ये जो टेबल हमने बनाई हुई है इसको ऐड करवा लीजिए। यहाँ पे आप सारी फील्ड लेना चाहते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक कर दीजिए ऊपर, ठीक है, और यहां से ड्रैग करके इन सारी फील्ड्स को यहां लेके आ सकते हैं। अब हमें सबसे पहला काम क्या करना है, टोटल करना है। तो टोटल मार्क्स को कैलकुलेट करने के लिए राइट क्लिक कीजिए, जूम पे लीजिए इसको। मैं जूम पे इसलिए ले रहा हूं ताकि आपको बेहतर तरीके से दिखा पाऊं, लुक अच्छा आएगा, आप ज्यादा बेहतर तरीके से देख पाएंगे, इसीलिए साइज भी मैं इंक्रीज कर देता हूं। तो यहाँ पे साइज मैंने इंक्रीज कर दिया। अब यहाँ पर आपको जो लुक आएगा वो बेहतर तरीके का आएगा। जो भी आपको कैलकुलेट करना है उसे स्क्वायर ब्रैकेट में लिखना है। तो सबसे पहला सब्जेक्ट कंप्यूटर, ठीक है, सीक्वेंस इधर उधर हो सकता है लेकिन स्पेलिंग सेम होनी चाहिए। फिर है इंग्लिश, फिर यहां पर है फिजिक्स जी, तो ये लिख दिया मैंने बायोलॉजी, ठीक है। तो ये सारे सब्जेक्ट्स को ऐड कर देगा ये। तो ये हो गया हमारा आधा काम तो हो गया। अब एवरेज कैलकुलेट करने को रह गया। तो यहां पर राइट क्लिक कीजिए और जूम व्यू पे इसे भी ले लेता हूं ताकि आपको बेहतर लुक दिखाई पड़े। यहां पर क्या करना है, टोटल मार्क्स जो आपने फील्ड डाला है इसी को हम ले लेते हैं। तो ये T O T A L total marks M A R K S, ठीक है। इसको देखिए कितने सब्जेक्ट हैं, एक दो तीन चार और एक इंग्लिश है इधर दिया हुआ है, तो पांच, कुल मिलाकर पांच सब्जेक्ट हैं। तो यहाँ फाइव से इसे डिवाइड कर देता हूं और ओके कर देता हूं। अब यहां से जब क्लिक करूंगा तो ये सारे मार्क्स यहां पे कैलकुलेट होकर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं हर एक सब्जेक्ट का मार्क्स यहां दिया हुआ है, ठीक है। इसे चाहे तो आप बोल्ड कर सकते हैं, कलर भी बदल सकते हैं, ये कलर में लिखा हुआ आएगा। अब यहां पर हमने कैलकुलेट तो कर लिया, query तो बना लिया, अब इसको सेव कर लेते हैं। किसी दूसरे नाम से सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे कैलकुलेट के नाम से सेव करता हूं, कैलकुलेट, ओके। तो ये कैलकुलेट के नाम से सेव कर दिया मैंने, ओके। अब हम क्या करते हैं, इसके लिए फॉर्म डिजाइन करते हैं। तो क्रिएट पे चलेंगे और यहां से आप रिपोर्ट डिजाइन कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हमें फॉर्म डिजाइन करना है। तो यहां पे जाइए फॉर्म विजार्ड पे। फॉर्म विजार्ड पे जैसे ही जाएंगे तो इन सारे फील्ड्स को हमें लेना है। तो यहां पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और फिर नेक्स्ट पे जाएंगे और यहां पे नेक्स्ट पे एक बार और क्लिक करके फिर इसे मॉडिफाई डिजाइन पे क्लिक करके इसे फिनिश कर देंगे, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे कि यहां पे एग्जिस्टिंग ऐड एग्जिस्टिंग फील्ड पे आपको जाना है और यहां से एक एक को ले करके आइए। पहला हो गया रोल नंबर और यहां पे कर दूंगा नेम, ठीक है। स्टूडेंट का नेम यहां पे आएगा आ, इंग्लिश का मार्क्स जो है इसको यहाँ पे कर देता हूँ। ये स्टूडेंट का नेम इसके ठीक बगल में रहेगा। ओके, तो ये कर दिया हमने, और इसकी साइज को घटा बढ़ा करके आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं जैसे मैं कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये दोनों हो गया। अब फिर यहाँ पे कंप्यूटर का आ जाएगा मार्क्स, तो यहाँ पे कर देता हूँ कंप्यूटर वाला मार्क्स, तो इसको यहाँ पर लेके आएंगे, ये देखिए कुछ इस तरीके से। ठीक है, ये देख सकते हैं आप, ये कंप्यूटर वाला मार्क्स हो गया, और फिर ये बायोलॉजी वाला मार्क्स हो गया। ठीक है, ये हो गया बायोलॉजी वाला, फिर ये हो गया केमिस्ट्री वाला। ओके, तो ये केमिस्ट्री हो गया, फिर ये फिजिक्स हो गया। ओके, तो सारे मार्क्स हम लेके आ गए। अब हमें टोटल लेके आना है जो हमने कैलकुलेट किया था, तो यहाँ पर हम टोटल मार्क्स लेके आते हैं। ये ध्यान दीजिए, अगर आप नीचे लेके जाना चाहते हैं तो नीचे भी लेके जा सकते हैं। यहाँ पे टोटल मार्क्स आएगा, एवरेज इसी के ठीक नीचे लेके आ जाएंगे, तो ये देखिए ये एवरेज भी आ गया। अब हम क्या करते हैं ना, बैकग्राउंड पे क्लिक करते हैं। ये बैकग्राउंड पे क्लिक किया हमने, और बैकग्राउंड पे क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, सिंपली बैकग्राउंड का कलर बदल देना है। तो यहां से मैं बैकग्राउंड का कलर चेंज कर देता हूं, तो ये कलर आ जाएगा बैकग्राउंड पर। अब इसे कंट्रोल ए प्रेस करके सेलेक्ट कर लीजिए, और यहां से इसे बोल्ड कर लेता हूं ताकि ये बोल्ड में हमें दिखाई पड़ेगा, साफ साफ दिखाई पड़ेगा। ठीक है, अब ये कर लेने के बाद आप चाहे तो इसके लिए combo बॉक्स भी बना सकते हैं। ठीक है, combo बॉक्स कैसे बनाते हैं वो आपको बताता हूं अभी। यहाँ पे सिंपली व्यू पे क्लिक करना है, तो जैसे ही व्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको सारी चीजें यहाँ पर दिखाई पड़ेंगी, देख सकते हैं एवरेज, टोटल और सारी चीजें आपको दिखाई पड़ रही हैं। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर राइट क्लिक करके वापस से डिजाइन व्यू पे लेते हैं और यहाँ से एक combo बॉक्स डिजाइन करेंगे हम। ठीक है, तो ये देख सकते हैं ये combo बॉक्स दिया हुआ है, इसी को यहाँ पर आप करवा दीजिए ड्रैग कुछ इस तरीके से। जैसे ही ड्रैग करवाएंगे तो ये विंडो ओपन होगी। अब find a record on my form based on the value I selected in my combo box, इस पे आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ठीक है, अब यहां पर एक फील्ड हमें चाहिए जिसके बेस पे, तो यूनिक फील्ड रोल नंबर ही है, तो रोल नंबर हम ले लेते हैं और यहां से नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं और यहाँ पे रोल नंबर वन आ रहा है, केवल रोल नंबर ही रखेंगे और यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे ये देखेंगे कि सर्च बॉक्स आपका बन जाएगा, combo बॉक्स के रूप में सर्च बॉक्स एक आ जाएगा। अब इसको सेलेक्ट करके इसका बैकग्राउंड मैं किसी और कलर का कर देता हूं, लाइक ये कलर येलो कर देता हूं कुछ इस तरीके से। ठीक है, और अब इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रोल नंबर दिखाई पड़ेगा और यहाँ पर जब रोल नंबर आप सेलेक्ट करेंगे तो उसी के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड्स भी आते चले जाएंगे। ये इजीली आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope कि ये बात समझ में आ रही होगी कि आपको ये कैसे करना है। ये बहुत ईजी है और एक बार ध्यान से आप देख लेंगे तो आसानी के साथ आप इसे कर भी पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि बात आपके समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.